Hello friends, welcome my YouTube channel में आप सबका स्वागत है। फिर से मैं आप सभी के लिए बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ। यानी कि आपको यहाँ पर स्टाफ नर्स की जो वैकेंसी है उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पर इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता दूं कि मेरिट के आधार पर आपकी यहाँ पर भर्ती रहेगी। यहाँ पर आपका कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वो नहीं होगा। ये आपके लिए क्या रहने वाला है, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको देखने को मिलेगी। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वैकेंसीज के बारे में, इस वीडियो के अंदर डिटेल में चर्चा करेंगे। एक एक चीज़ के बारे में डिटेल में आपको बता दूंगा, तो वीडियो के लास्ट तक आप जरूर से बने रहेगा। जो भी मेरे प्यारे साथी इस चैनल के साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपके पास ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी नर्सिंग की अपडेट है सभी अपडेट आपको टाइम से यहाँ पर मिलती रहेगी। ठीक है, सबसे पहले देख लीजिएगा मिडवाइफरी एजुकेटर्स की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर रहेगी। एमएससी नर्सिंग और जो बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में देख लीजिएगा आपको डिज़ायरेबल एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप अपना एक्सपीरियंस लगा सकते हैं। बाकी आप एमएससी नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, वैकेंसीज के लिए यहाँ पर एलिजिबल्स रहेंगे। उसके बाद में आपको एनपीएम यानी कि नर्स प्रैक्टिशनर जो मिडवाइफरी की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है। इसके बारे में आपको मैं डिटेल में चर्चा करूँगा कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे इस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर जो जीएनएम कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, एज लिमिट यहाँ पर देख लीजिएगा 45 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आपकी मिनिमम एज लिमिट 18 ईयर होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो आपकी 45 ईयर, यानी कि 18 से जो 45 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया आप यहाँ पर देख लीजिएगा आपको दी गई है कि यहाँ पर आपका एग्ज़ाम और छोटा सा इंटरव्यू, इंटरव्यू के बाद में आपका एग्ज़ाम भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद में आपको ऑनलाइन वेबसाइट की अगर मैं बात करूँ कि एप्लीकेशन फॉर्म को आपको कहाँ से भरना होगा और इसकी जो लास्ट डेट है वो आपकी क्या रहेगी, तो आवेदन करने की जो लास्ट डेट आपकी रहने वाली है वो रहेगी आपकी तीस सितंबर, यानी कि तीस सितंबर तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज़ को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट हैं वो 30 सितंबर तक आप क्या करें, इस वैकेंसीज़ को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म फिलहाल में स्टार्ट हो चुके हैं। 12 सितंबर से एप्लीकेशन फॉर्म की क्या हो चुकी है, यहाँ पर आपकी जो स्टार्टिंग है वो हो चुकी है। और किस प्रकार से आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा देख लीजिएगा। आपका ऑफलाइन तरीके से आपका क्या रहने वाला है, ये आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट इसकी एप्लीकेशन फॉर्म भरने का तरीका रहेगा कि ऑफलाइन तरीके से रहेगा। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करना होगा, W W dot C four Rajasthan dot com क्या है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। उसके बाद में आपको ऑफलाइन आवेदन पत्र यानी कि जो एप्लीकेशन का जो फॉर्मेट है, ठीक है, एप्लीकेशन का फॉर्मेट क्या है, इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है, तो आपको वहाँ पर एप्लीकेशन का फॉर्मेट डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन का फॉर्मेट डाउनलोड करने के बाद में उसको क्या करना है, ऑफलाइन आवेदन पत्र को उसके साथ सभी दस्तावेज लगाने, यानी आपने जोन सा भी पोस्ट के लिए एलिजिबल, यानी कि जो जो नर्स प्रैक्टिशनर के लिए भरना है या फिर नर्सिंग के लिए भरना है, स्टाफ नर्स के लिए दो पोस्ट हैं इसके अंदर अलग अलग, तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट को यहाँ पर करें। साथ में आपको अगर आपने जीएनएम किया है या फिर आपने बीएससी किया है, ठीक है, इन या फिर आपने एमएससी किया है, तो जो भी आपने कोर्स किया है उस कोर्स की आपको कम्प्लीटली मार्कशीट, ठीक है, उसकी फोटोकॉपी आपको करवाना है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की आपको फोटोकॉपी करवाना है। ये सारी चीज़ फोटोकॉपी करवाने के बाद में आपको क्या करना होगा, वहाँ पर आपको उसके साथ अटैच करना होगा, यानी कि जो एप्लीकेशन का जो फॉर्मेट है उसके साथ वहाँ पर आपको अटैच करना होगा। अटैच करने के बाद में आपको कहाँ पर जमा कराना है, राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान दूरदर्शन केंद्र के पास झालाना संस्थान क्षेत्र जयपुर के अंदर आपको जमा कराना होगा। ये आपका एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। स्पीड पोस्ट करवा सकते हैं, रजिस्टर्ड डाक द्वारा भी आप भिजवा सकते हैं, ठीक है। यानी कि इस एप्लीकेशन फॉर्म को या तो आप रजिस्टर करवा दीजिएगा, अगर आप जयपुर नहीं आ सकते हैं तो रजिस्टर कर रजिस्टर जो स्पीड पोस्ट है या तो स्पीड पोस्ट करवा दीजिएगा, या फिर आप डाक के द्वारा भी, जो रजिस्टर्ड डाक है उसके द्वारा भी आप क्या कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप भर सकते हैं। अंतिम दिनांक के पश्चात आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर मान्य नहीं होंगे, यानी कि लास्ट डेट आपकी तीस सितंबर है। तीस सितंबर के बाद में आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर क्या होंगे, मान्य नहीं किए जाएंगे। इस चीज़ का आप ज़रूर से ध्यान रखें। यहाँ पर आपको दिया गया है मिडवाइफरी जो एजुकेटर्स हैं या फिर प्रैक्टिशनर मिडवाइफरी जो नर्स हैं, उन दोनों पदों के लिए आपको यहाँ पर निर्धारित निर्धारित शुल्क भी आपको दिया गया है कि पाँच सौ रुपये की आपकी क्या करवानी है कि डीडी आपको कटवानी होगी, यानी कि आपका एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपका क्या रहेगा, यहाँ पर पाँच सौ रुपये जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको यहाँ पर प्रत्येक लाभार्थी को एक हज़ार शब्दों में पर्सनल स्टेटमेंट और सीवी के साथ भिजवाना जाना आवश्यक है, यानी कि आपको कम्प्लीटली अपडेट वहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएगी और जो भी आपकी आगे की जो अपडेशंस होंगी वो आपकी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करेंगे वैकेंसी आपको कहाँ से देखने को मिल रही है और कब रिलीज की गई है। वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी राजस्थान की तरफ से। आप सभी को मैं बता दूं राजस्थान की तरफ से ये वैकेंसी रहने वाली है। राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान दूरदर्शन केंद्र के पास झालाना सांस्थानिक क्षेत्र जयपुर। आपको यहाँ पर कब रिलीज की गई थी ये विज्ञप्ति, तो ये आपकी विज्ञप्ति रिलीज की गई थी ग्यारह सितंबर को, ठीक है, यानी कि ग्यारह सितंबर को आपकी ये विज्ञप्ति है ये आपकी रिलीज की गई थी। एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अंदर आपकी क्या रहने वाली है, दो पोस्ट रहने वाली है। आपको मैं बता दूं इसके अंदर दो पोस्ट थी, एक तो आपकी एम ई, ठीक है, यानी कि मिडवाइफरी एजुकेटर्स की पोस्ट थी, और उसके बाद में आपकी एक थी नर्स प्रैक्टिशनर मिडवाइफरी की, यानी कि एक एम ई और एन पी एन दो आपकी यहाँ पर पोस्ट रहने वाली है।
जिसके अंदर आपको यहाँ पर टोटल पद दिए गए थे। वर्तमान में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आपको यहाँ पर जो भर्ती है वो आपको रिलीज की गई है। सैलरी की अगर मैं आपको यहाँ पर बात करूँ तो सैलरी आपकी बहुत ही अच्छी खासी रहेगी, यानी कि इसके अंदर आपकी सैलरी अच्छी रहने वाली है। लगभग आपकी तीस हज़ार से लेकर और आपकी पचास हज़ार के बीच में जो सैलरी है वो आपकी यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो सैलरी आपकी बहुत ही प्यारी रहेगी, नो डाउट सैलरी के अंदर आपका कोई इश्यू नहीं होने वाला है, ठीक है। और साथ में आपको यहाँ पर टोटल पद की अगर मैं बात करूँ तो लगभग आपको बयालीस प्लस आपके जो पद हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके राजस्थान जयपुर के अंदर आपकी लोकेशन रहेगी जॉब की। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है, जो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करना चाहते हैं या फिर जो कैंडिडेट वेट कर रहे थे रेगुलरली हमारे चैनल के माध्यम से कि राजस्थान की तरफ से अगर कोई भर्तियां आ रही हैं तो वो हमें बता दीजिएगा। तो फाइनली आप सभी के लिए राजस्थान की तरफ से भर्तियां निकल चुकी हैं और आगे भी बहुत ही बड़ी भर्ती आने वाली है। मैंने आप सभी को अपडेट प्रोवाइड करवाई है कि राजस्थान के अंदर बड़ी भर्तियां पैंतालीस हज़ार प्लस पदों के ऊपर आपकी जो भर्ती है वो आपकी करवाई जाएगी। जो कैंडिडेट इस वीडियो को नहीं देखें वो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मैं डाल दूंगा, वहां से जाके आप डायरेक्ट देख सकते हैं, आपको वो मिल जाएगा कि आपको राजस्थान के अंदर कितनी वैकेंसियां आपको आने वाली हैं। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, ज़रूर से उस वीडियो को देखिएगा और साथ में फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। आपके लिए बहुत ही प्यारी सी अपडेट आने वाली है राजस्थान की तरफ से, बहुत ही जल्द आपके लिए बड़ी खुशखबरी रहेगी। ये आपके लिए क्या रहेगी, एक छोटी सी वैकेंसी थी जो कि आपको अपडेशन देना बहुत ही ज़रूरी था। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है, यानी कि जो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करना चाहते हैं या फिर जो भी इंटरेस्टिंग है इस वैकेंसीज को अप्लाई करने के लिए, वो आप भर सकते हैं। ऑफलाइन मोड आपका रहेगा, इस चीज़ को आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा। और जो इसकी लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी आपकी तीस सितंबर, यानी कि तीस सितंबर तक आपको क्या करना है, इस वैकेंसीज को आप आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो अगर आपकी ये वीडियो अच्छी लगी, इंटरेस्टिंग लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना है, साथ में अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।